उत्तर प्रदेश पुलिस की अब तक की सबसे बड़ी करवाही देखने को मिली है एटा में यहाँ एटा पुलिस ने आपरेशन दस्तक के नाम से एक अभ्यान चलाकर 24 घंटे में 105 लोगों को गिरफतार किया है जिसमें वान्शित अभ्योक्त, वारंटी, एनवी डवलू और इनामिया बादमा सामिल है गिरफतार सभी अभ्योक्तों को जब एटा पुलिस लाइन लाया गया तो यहाँ मेला सा लग गया पी एटा का कहना है कानून बिवस्था चुस्त दुरुस्त रहे इसलिए ऐसे कदम उठाए गये हैं कि इस 24 घंटे के पूरे डेटेल्ड अभ्यान में हमारी सभी थाने की टीमों ने मौत अच्छे से प्रयास किया और छेत्रा दिकारी महोदे सभी सर्कल के निर्दित्तों में टीमें गटित की गई ब्रीफ किया गया और इस पूरे अभ्यान में 24 घंटे के अवधी के दौरान हम लोगों ने 105 अभ्यूक्तों के खिलाफ कारवाई की जिसमें 73 वारंटी के अभ्यूक्त हैं NBW के वांचित हैं 31 विभिन अपरादों में वांचित अभ्यूक्त हैं और एक इनामिया अपरादी गैंगस्टर का 5000 का इसमें इनाम था थाना मरारा से इसको भी पकड़ा गया है तो टोटल 105 अपरादियों को हम लोग जन्पादेटा पुलिस सलाकों के पीछे आज भेज रही है ये हमने इस अभियान को अपरेशन दस्तक का नाम दिया क्योंकि ये एक सिर्फ शुरुआत है अपरादियों के खिलाफ कारवाई की और आगे भी इस तरीके के अभियान नि कारवाई को चुनाव से भी जोड़कर देखा जा रहा है क्योंकि अब लोकसवा चुनाव में ज़्यादा वक्त नहीं रह गया है एटा से न्यूज 75 के लिए आर्बी दुर्वेदी की रेपोर्ट